दोस्तों किसी ने क्या खूब कहा है, सफर में मुश्किल आए तो हिम्मत और बढ़ जाती है, अगर कोई रास्ता रोके तो जरूरत और बढ़ती है, अगर बिकने पर आ जाओ तो घट जाता है दाम अक्सर, और ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ जाती है। इसी कड़ी में दोस्तों मैं हूं Ranveer Jakhar, team chemistry C L C Sikar. आज आपको पता है दोस्तों कि CLC का ब्रह्मास्त्र स्टार्ट हो गया है। तो देखिएगा दोस्तों, अपन बात कर रहे हैं उस ब्रह्मास्त्र में थोड़ी सी आहुति देने के लिए। बायोकेम फर्स्ट में अपनी केमिस्ट्री का टॉपिक है, आपको पता है, first basic principles and technique, nomenclature and isomerism. कहानी स्टार्ट करते हैं दोस्तों सवाल नंबर फर्स्ट की। देखिएगा क्या कह रहे हैं, if a compound है one chiral carbon, what is the number of optically active isomers. दोस्तों कोई कंपाउंड दे रखा है, उसमें एक ही कायरल कार्बन है, तो अपन उसके total number of optical isomers कैसे निकाल पाएंगे। कोई भी एग्जांपल आपने ले लिया दोस्तों कि क्या दे दिया भला, इधर इथाइल दे दिया, यहाँ पे डी दे दिया, यहाँ पे एच दे दिया, तो ये क्या है दोस्तों, कायरल कार्बन है। Chiral carbon single chiral carbon है, एसिमेट्रिकल कंपाउंड हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, टू की पावर वन, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, दो आंसर आ जाएगा, यानी कि डी और एल दो इनएंशियोमर बना लेगा तो आंसर अपने को क्या मिल जाएगा दोस्तों, ऑप्टिकल एक्टिव आइसोमर क्या मिल जाएंगे, टू। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखिए क्या कह रहा है, identify the compound that exhibit tautomerism. Tautomerism कौन शो करता है दोस्तों, आपको पता है। वैसे अगर अपन बात करें तो NCERT में टोटोमेरिज्म नहीं है, लेकिन आइसोमेरिजेशन लिखा है। आप याद करिए कि अपन कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन करवाते हैं, एल्काइन में हाइड्रेशन करवाते हैं, तो वहां पे इनोल फॉर्म बनती है और इनोल कीटो में कन्वर्ट हो जाती है। और बहुत बार सवाल भी अपने NEET में आ चुका है, एथेनॉल शो नहीं करता, वो शो करेगा, टू ब्यूटीन शो नहीं करता, लैक्टिक एसिड शो नहीं करता। दोस्तों लैक्टिक एसिड किसको बोलते हैं, लक हिलाता हुआ एसिड, लैक्टिक एसिड, ये टोटोमेरिज्म शो नहीं करेगा। टू ब्यूटेनोन दे रखा है दोस्तों, टू ब्यूटेनोन देखिए alpha hydrogen S P three होना चाहिए, एसिडिक हाइड्रोजन होना चाहिए, यानी कि अपन क्या बना देंगे दोस्तों, कीटोफॉर्म को इनोल में कन्वर्ट कर देंगे। इसका मतलब कौन शो कर रहा है दोस्तों, टू ब्यूटेनोन शो कर रहा है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो थर्ड सवाल आपको दे रखा है, the isomer which can be converted into another form a rotation of molecule around single bond, carbon carbon single bond या किसी भी सिंगल बॉन्ड में फ्री रोटेशन हो रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, यानी कि infinite arrangement of molecule arise due to carbon carbon single bond free rotation. तो आप क्या बोलोगे उसको, कन्फॉर्मर, यानी कि रोटेमर्स। तो देखिएगा दोस्तों जी आई शो होगी नहीं रहे, उसमें तो रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन चाहिए। दूसरा ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए कायरल कार्बन या फिर पीओएस सीओएस एब्सेंट होनी चाहिए। कन्फॉर्मेशनल आइसोमेरिज्म यानी कि रोटेमर्स भी बोलते हैं दोस्तों, रोटेट करने से जो बने, ठीक है। स्ट्रक्चरल आइसोमर नहीं दोस्तों, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा, संरूपण समावयवी। नेक्स्ट अगर अपनी इसी कड़ी में आगे बात करें तो सवाल अपने को दे रखा है फोर्थ, क्या कह रहा है दोस्तों, Which of the following is complete structural formula. Structural formule की अगर अपन बात करें तो दोस्तों कंप्लीट अपने NCERT में तीन टाइप के स्ट्रक्चरल फॉर्मूले दे रखे हैं, यानी कि फॉर्मूले को किस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब याद करिए, एक तो कौन सा है स्ट्रक्चरल फॉर्मूले की अगर अपन बात करें तो एक तो कंप्लीट है, कंप्लीट में जिसमें कार्बन हाइड्रोजन के अलग अलग यानी कि शो किए जाते हैं, हाइड्रोजन और कार्बन को बॉन्ड से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर आपने दूसरा क्या दे रखा है भला, कंडेंसेट, जिसको C S three C S two C S two C S three ऐसे अपन लिखते हैं, वो कौन सा है भला, कंडेंसेट, यानी कि एक साथ संघनित सूत्र जिसको बोला जाता है। फिर एक क्या दे रखा है, बॉन्ड लाइन, जिसमें लाइन मारी जाती है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो ये कंडेंसेट है, ये कंडेंसेट है, ये बॉन्ड लाइन है, ये कौन सा है भला, कंप्लीट स्ट्रक्चर फॉर्मूला है। कैसा है, जिसमें कार्बन हाइड्रोजन को अलग अलग लिखा जाता है, तो उसे अपन क्या बोलते हैं, कंप्लीट स्ट्रक्चर फॉर्मूला। तो आंसर अपना कौन सा हो गया, फोर्थ। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या कर रहा है, which of the following is correct three D formula, three D formula of methane molecule की अगर अपन बात करें दोस्तों, निम्न में से कौन सा मीथेन अणु का सही त्रिविम सूत्र है। त्रिविम सूत्र में क्या होता है दोस्तों, दो तो एक ही तल में होते हैं, एक तल के ऊपर और एक तल के नीचे, यानी कि एक तो डार्क वेज लाइन से और एक डैश डैश लाइन से शो किया जाता है। तो देखिएगा दोस्तों इसमें दोनों के दोनों ही क्या आ गए, डैश डैश पे आ गए, ये अपना नहीं हो सकता, कौन सा, थ्री डी। इसमें देखिए दो तो सेम प्लेन में है, एक क्या है भला वेस्ट पे है और एक डैश पे है, इसका मतलब ये करेक्ट है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोनों देखिएगा इसमें दोनों के दोनों वेस्ट पे दे दिए, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता। इन दोनों में भी वेस्ट पे ही दे दिए, एक डैश पे दे दिया, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, second is correct answer. Next देखिए दोस्तों कॉलम मैचिंग का सवाल है, कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ में मिलान करिए। ये देखिए क्या दे रखा है दोस्तों, फर्स्ट अगर अपन बात करें तो अपने को अल्कोहल दे रखा है और पलक झपकते ही इसको ईथर में चेंज कर दिया, तो alcohol and ether are F G I, इसका मतलब फंक्शनल ग्रुप आइसोमर के साथ मिला दो, यानी कि सेकंड के साथ। फिर ये देखिए क्या दे रखा है दोस्तों, नंबर ऑफ कार्बन देखिए इसमें तीन और दो पांच दे रखे हैं, तीन चार और एक पांच, इसमें भी पांच दे रखे हैं, ये भी एस्टर है, ये भी एस्टर है। तो two isomer having same functional group but different alkyl और aryl part attach to attach to polyvalent function group. तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो पॉलीवेलेंट फंक्शन ग्रुप कौन है, एस्टर। एस्टर से इधर ऑक्सीजन के साथ में सी एस थ्री अटैच और इधर पलक झपकते ही क्या हो गया, इथाइल हो गया। तो अटैच होने की नेचर डिफरेंट हो गई, इसका मतलब दोनों का रिश्ता क्या हो गया, मेटामर्स हो गया। कहाँ मेटामर्स दोस्तों, तीसरे में। अब ये देखिए दोस्तों क्या दे रखा है आपको, फिनोल, और ये क्या दे रखा है देखो कीटोफॉर्म, यहां से हाइड्रोजन शिफ्टिंग करके किसमें चेंज हो जाएगा दोस्तों, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म हो गई। तो इसका मतलब क्या हो गया, इन दोनों के रिश्ते में टोटोमर्स हो गए, यानी कि क्या आ जाएगा दोस्तों, फोर्थ आंसर आ जाएगा इसका। फिर अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, अल्कोहल कौन से नंबर पे दे रखा है, वन नंबर पे। पलक झपकते ही कौन से नंबर पे इसने पोजीशन चेंज कर ली, तो पी आई हो गया दोस्तों, पी आई कहाँ है, फर्स्ट पे, तो मिला दीजिएगा दोस्तों सेकंड थर्ड फोर्थ वन।
Second third fourth one, second third fourth one, second third one fourth हो गया दोस्तों। ये अपना आंसर नहीं हो सकता, इसका मतलब आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो देखिए दोस्तों क्या कर रहे हैं, how many structural isomer are obtained when three hydrogen atom are replaced by chlorine atom from molecule formula आपको दे रखा है सी थ्री एच एट, यानी कि वो कह रहा है कि आणविक सूत्र आपको सी थ्री एच एट दे रखा है, इसमें से तीन हाइड्रोजन की जगह हटाकर यानी कि आप क्या लगा दें, क्लोरीन लगा दें, तो बताओ टोटल नंबर ऑफ आइसोमर कितने बनेंगे। तो देखिएगा दोस्तों सी थ्री एच एट दे दिया, यहाँ पे आप क्या कर दीजिए दोस्तों, तीन कालिया लगा दो, तीन क्लोरीन लगा दो, यानी कि कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी, और आपने तीन हाइड्रोजन को माइनस कर दिया तो क्या मिल जाएगा, सी थ्री एच फाइव और सी एल तीन मिल जाएगा। अब इसके कितने आइसोमर बना सकते हैं देखो जरा, एक दो तीन चार, एक ही कार्बन पर तीनों के तीनों कालियां रख दो। फिर आप क्या कर दो दोस्तों, इसकी पोजीशन चेंज कर दो, एक पर दो रख दो और बीच वाले पर एक लगा दो। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों कि आप साइड वाले पे दो और इसकी पोजीशन खिसका दो। फिर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों, बीच वाले पे दो लगा दो और साइड वाले पे कहीं भी एक लगा दो। फिर अपन क्या कर सकते हैं दोस्तों कि तीनों को एक एक दे दो, क्या दे दो, तीनों को एक एक कालिया मिल गया। इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ आइसोमर कितने बन गए दोस्तों, one two three four five, five answer आ जाएगा दोस्तों। तो अपने संरचनात्मक की बात की है, अपने क्या नहीं देखना भला, ओ आई नहीं देखना है, यानी कि कायरल कार्बन नहीं ढूंढना है, क्योंकि अगला कह रहा है कि स्ट्रक्चरल आइसोमर सी पूछा है। चलो कौन सा आंसर मिल गया अपने को, फर्स्ट। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सवाल नंबर एट क्या कह रहा है दोस्तों, one bromo four secondary butyl two methyl benzene. तो देखिए इसकी पूंछ पकड़ लो, बेंजीन ये रही, ये आपकी बेंजीन है। अब इसकी नंबरिंग कर लो, कहीं से भी कर लो, one two three four five छह, यही किया। अब देखो क्या कह रहा है, वन नंबर पे ब्रोमो लगा दो, चलो लगा दो। फिर क्या कह रहा है, फोर नंबर से सेकेंडरी ब्यूटाइल लगा दो। सेकेंडरी ब्यूटाइल कौन सा ग्रुप होता है दोस्तों, ये कार्बन नंबर टू से वैलेंसी फ्री हो, सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप हो गया। फिर वो क्या कह रहा है, टू नंबर पे मिथाइल लगा दो, चलो लगा दो सी एस थ्री। अब देखो इसकी शक्ल किसके साथ मिल रही है, पहले के साथ मिल रही है, नहीं मिल रही, दूसरे के साथ मिल रही है, हूबहू मिल रही है दोस्तों। इसका मतलब आंसर कौन सा मिल जाएगा अपने को, दूसरा मिल जाएगा। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो तीसरे के साथ देखो एक नंबर पे मिथाइल दे दिया और बी आर दूसरे नंबर पे चला गया, इसका मतलब हो नहीं पाया, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकेंड। देखिएगा दोस्तों ये जो कंपाउंड दे रखा है इसका आई यू पी ए सी नेम अपने से पूछा है, तो नंबरिंग अपन कहाँ से करते हैं कि डबल बॉन्ड को कम से कम नंबर मिले। सबसे पहले तो अपन नंबरिंग करने का ऑर्डर होता है कि main function group, principal functional group देखा जाता है, तो प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप या मेन फंक्शनल ग्रुप को लेस नंबर देंगे। उसके बाद में अपन मल्टीपल बॉन्ड देखेंगे, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, उसके बाद में क्या देखा जाता है, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप की बारी आती है, ये देखते हैं। तो यहाँ से नंबरिंग कहाँ से करेंगे दोस्तों, इधर देखिए, इसको अगर आप बंद करना लिख, लिखना चाहते हो तो इसको बिखेर के लिख रखा है, इसको बंद करके लिख सकते हैं C H two double bond.
यहाँ पे क्या दे रखा है सी एच थ्री, और यहाँ पे क्या दे रखा है सी एच टू और भूरिया लगाकर दे रखा है बी आर, यानी कि बताइए नंबरिंग कहाँ से करेंगे दोस्तों, डबल बॉन्ड से करेंगे कि डबल बॉन्ड को कम से कम नंबर मिले, इसका मतलब स्टार्ट कर दो कहानी वन टू थ्री। अब बताओ थ्री इधर दोगे कि इधर दोगे, उधर देंगे जिधर प्रतिस्थापी ज्यादा हो, तो इसका मतलब ये प्रतिस्थापी है और ये भी सब्स्टिट्यूएंट है, इसका मतलब थ्री ब्रोमो टू मिथाइल और प्रोप वन इन इसका आंसर आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों किसमें है, थ्री ब्रोमो थ्री ब्रोमो दो लोगों में है, टू मिथाइल टू मिथाइल दोनों में है, एक में टू प्रोपीन है और एक में वन प्रोपीन है, इसका मतलब अपने पास आंसर कौन सा मिला, वन प्रोपीन वाला मिला। यस कनो जी हाँ। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या कर रहा है दोस्तों कि identify the chiral compound among the following. ये जो लोग दे रखे हैं इनमें से अपने को कायरल कार्बन काउंट करना है। देखो कौन है कायरल, तो देखिएगा दोस्तों ऑल फोर ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए, तो C S three H B R और ओ एच ये डिफरेंट है, इसका मतलब ये कायरल है। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों सी सिक्स एच फाइव और पी एच, ये तो एक ही बात होती है, फिनाइल फिनाइल हो गया, इसका मतलब ये कायरल नहीं है, अकायरल हो गया। आगे बढ़िए दोस्तों, यहाँ C S three O H और एच, यहाँ पे प्रोपाइल ग्रुप दे दिया, इसका मतलब ये भी कायरल है। यहाँ देखिए सी टू एच फाइव और इधर भी देखो एक दो, यानी कि C H two C H three, ये दोनों सेम सेम हो गए, इसका मतलब ये भी अकायरल हो गया। तो कायरल ढूंढना था दोस्तों, कौन सा आ जाएगा, ए और सी अपना आंसर आ जाएगा, यानी कि दूसरा आंसर की ओर इशारा हुआ। चलो आगे बढ़िए, क्या दे रखा है दोस्तों, सवाल नंबर आपको इलेवन दे रखा है। क्या कह रहा है, the best method of separation of naphthalene and benzoic acid from their mixture is. अब आपको कह रहा है कि नेफ्थलीन और बेंजोइक एसिड को उसके मिश्रण का अलग करने की सबसे अच्छी विधि कौन सी है। आपको पता है कि आप नेफ्थलीन नेफ्थलीन और बेंजोइक एसिड को किससे सेपरेट कर सकते हैं, सब्लिमेशन से कर सकते हैं दोस्तों। सब्लिमेशन बोले तो क्या है दोस्तों, ऊर्ध्वपातन, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल आ गया दोस्तों, सवाल नंबर ट्वेल्व। ये क्या कह रहा है, the Lassaigne extraction of boiling boiled with dilute H N O three before testing a halogen because. अब ये क्या कह रहा है, हेलोजन परीक्षण के लिए पहले लेसानी लिसनिंग तो तन्नू एच सी एल के साथ में उबाला जाता है। क्यों? क्योंकि ये क्या काम करता है दोस्तों, नाइट्रिक एसिड द्वारा एन ए टू एस तथा एन ए सी एन अपघटित हो जाते हैं, दोनों को अपघटित करने का काम करता है दोस्तों। यही है लेसाने विलियन, यानी कि एन कंटेनिंग कंपाउंड के लिए यूज किया जाता है। चलो आगे बढ़िएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि कॉलम मैचिंग का सवाल दे दिया दोस्तों, मिला दो ऑर्गेनिक कंपाउंड और कॉमन नेम को, दोनों को आपस में मिला दीजिए। ये क्या नेम है दोस्तों, ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको पता है एनिसोल है, तो एनिसोल कौन है दोस्तों, क्यू। फिर दूसरे अगर अपन बात करें तो ये आपको क्या दे रखा है, देखो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल दे रखा है, यानी कि टू डिग्री अल्कोहल कहीं दे रखा है आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, तो मिला दो सनम के साथ।
ये देखो आपका प्रियसाइन यानी कि आइसोपेंटेन दे रखा है, तो मिला दो आइसोपेंटेन कौन है भला, पी के साथ में। अब देखिएगा दोस्तों डी डी का आपको क्या दे रखा है, P H C O C S three, इसका मतलब क्या हो गया एसिटोफिनोन, तो एसिटोफिनोन के साथ मिला दो दोस्तों। Q S P R, Q S P R कहाँ है दोस्तों, Q S P R, Q S P R यानी कि Q S P R Q S R P हो गया दोस्तों। इसका मतलब कौन सा आंसर मिल जाएगा अपने को, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल नंबर देख लो क्या दे रखा है अपने को, फिफ्टीन नंबर सवाल। फिफ्टीन नंबर सवाल की किसकी बात कर रहा है दोस्तों, काजल की बात कर रहा है, यानी कि कैजोल मेथड की बात कर रहा है। Is not applicable to which of the following, यानी कि जेल्डोल जो मेथड दे रखी है, जेल्डोल मैंने प्यार से काजल बोलता हूं ना इसका, तो जेल्डोल मेथड की अगर अपन बात करें तो क्या है भला, देखो किसके लिए यूज नहीं की जा सकती, उसके लिए यूज नहीं की जा सकती कि नाइट्रो एजो और रिंग में अगर नाइट्रोजन उपस्थित है। अपनी एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है दोस्तों कि अगर नाइट्रो है, एजो है और रिंग में अगर नाइट्रोजन दे रखा है, एग्जांपल फॉर पिरिडीन, तो उसमें जेल्डोल मेथड यूज नहीं कर सकते, यानी कि काजोल मेथड का यूज नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि इस कंडीशन में नाइट्रोजन को अमोनियम सल्फेट में चेंज नहीं कर सकते। तो इसका मतलब नाइट्रो ग्रुप जो आपको दे रखा है भला, नाइट्रो कंपाउंड का यूज नहीं कर पाएंगे, इसका यूज नहीं कर सकते, पिरिडीन का यूज नहीं कर सकते, एनिलीन का कर लेंगे, इसका कर लेंगे, नाइट्रोजन का कर लेंगे, एजो कंपाउंड का यूज नहीं कर पाएंगे। तो ए बी और डी का यूज नहीं कर पाएंगे दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, total number of structural alkene isomer की बात हो रही है दोस्तों कि कितने आइसोमर आप बना सकते हो। सी फाइव एच टेन दे रखा है दोस्तों, तो पांच, कितने कार्बन आपने बना दिए, पांच। आपने यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दिया कि एल्कीन, एल्कीन की बात हो रही है दोस्तों, यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दिया। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, देखो यहाँ लगा दोगे तो वापस यही बन जाएगी। अब चार वाली ले लो, यहाँ पे डबल बॉन्ड लगाओ, यहाँ पे पंखुड़ी लगा दो। फिर अपने क्या कर दिया दोस्तों, यहाँ पे पंखुड़ी यहीं पे थी, यहाँ डबल बॉन्ड लगा दिया। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों कि डबल बॉन्ड आपने यहीं रखा, पंखुड़ी यहाँ लगा दी। अब और कुछ कर सकते हो, और कुछ नहीं कर पाओगे दोस्तों, अब बस गिन सकते हो। तो गिनना आपने, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड नंबर आंसर आपको मिल गया। नेक्स्ट इसी कड़ी में अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, देखिए बहुत ही प्यारा सा सवाल, इसका आई यू पी ए सी नाम अपने को पूछा गया है। तो देख लो दोस्तों सेवनटीन नंबर सवाल, C S three C H two C H two, यहाँ पे क्या दे रखा है, सी एच आइसोप्रोपाइल ग्रुप दे रखा है। देखिएगा दोस्तों सी एच, यहाँ पे देखो C H two C H two C H two C H two, चार बार लिखा हुआ है दोस्तों, सी एस थ्री, और यहाँ पे कौन सा ग्रुप दे रखा है, सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप दे रखा है। तो सबसे पहले अपन कौन सी चेन सेलेक्ट करते हैं, वो चेन सेलेक्ट करते हैं जिसमें क्या है भला नंबर ऑफ कार्बन मैक्सिमम हो।
ठीक है। तो one two three four five six seven eight nine ten, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight nine. तो अपने कौन सी लेंगे? वो लेंगे जिसमें नंबर ऑफ कार्बन सबसे ज्यादा है। नंबरिंग किधर से करेंगे दोस्तों? उधर से करेंगे जिधर से सब्स्टिट्यूएंट को क्या मिले, लेस नंबर। तो कर दो start, one two three four, तो वन टू थ्री चार। इधर से करेंगे तो वन टू थ्री फोर पे कोई नहीं आ रहा, तो पांच छह सात आठ नौ और दस कार्बन, यानी कि डाकन बना दी दोस्तों। ये कौन सा ग्रुप है बताओ? आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, यही है। और ये कौन सा ग्रुप है? सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप है। तो लगा दो दोस्तों, अल्फाबेटिक में आपको पता है सेकेंडरी नहीं देखेंगे और इसका आइसो देखेंगे, तो सेकेंडरी ब्यूटाइल, तो ब्यूटाइल इसकी कहानी तो बी से स्टार्ट हो रही है। तो देखिएगा दोस्तों, पांच नंबर पे सेकेंडरी ब्यूटाइल, फोर नंबर पे आइसोप्रोपाइल और दस कार्बन के लिए अपन डाकन बना देंगे तो डेकेन। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों? थर्ड आंसर आ गया। यस नो? जी हाँ। नेक्स्ट सवाल एटीन नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों कि number of stereo isomer of given compound. Stereo isomer अपन जी आई और ओ आई दोनों काउंट करेंगे दोस्तों। ये डबल बॉन्ड जी आई शो करता है क्योंकि इस पे लगे दोनों ग्रुप अलग अलग हैं, ये दोनों अलग अलग हैं और ये कायरल कार्बन है। सिमेट्रिकल या एसिमेट्रिकल, एसिमेट्रिकल कंपाउंड है तो एस आई के लिए फॉर्मूला लगा दो दोस्तों। दो तेरी दो है, इसका मतलब n is equal to कितना आया? दो आया, क्योंकि एक डबल बॉन्ड और एक कायरल हो गया, तो दो तेरी दो, इसका आंसर चार आ गया दोस्तों, यानी कि थर्ड आंसर आ गया। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है, the given pair is. अब इन पेयर को देखिए दोस्तों क्या चेंज होता है। अगर दो लोगों में आपस में स्विच हो जाए तो इसका मतलब क्या है, इनएंशियोमर है। दो लोग आपस में बदल जाए तो ओड नंबर में स्विच है। तीन लोग आपस में बदल जाए इसका मतलब उसमें दो बार स्विच किया होगा, इवन नंबर में स्विच किया होगा, वो क्या होगा, आइडेंटिकल होगा। तो देखिए दोस्तों अब इसमें क्या क्या बदला है दोनों में, बी आर बी आर वैसे का वैसा है, सेम प्लेन वाली लाइन पे है, बेस पे क्या है सी एस थ्री, बेस पे क्या है सी एस थ्री। अब इन दोनों में देखो चेंज हुआ होगा, यानी कि H को इथाइल की जगह पर पटक दिया और इथाइल को H की जगह पर पटक दिया, इसका मतलब कितनी बार स्विच हो गया, एक बार। एक बार किस में आता है दोस्तों, ओड नंबर में आता है, और ओड नंबर का मतलब क्या हो गया, इनएंशियोमर। इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या है, एक दूसरे की मिरर इमेज है, यानी कि प्रतिबिंब समावयवी है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो आई यू पी ए सी नेम पूछा गया है दोस्तों। जो आपको कंपाउंड दे रखा है उसको देखो जरा, सी ओ ओ सी ओ और एच, देखो शकल क्या है इसकी, एनहाइड्राइड है। ये क्या होता है, anhydride, mixture of two carboxylic acid. देखिए इस साइड में कितने कार्बन है, अकेला, इस साइड में भी कितना कार्बन है, अकेला। इसका मतलब क्या हो गया, mixture of two methanoic acid. तो इसका मतलब बिल्कुल आसान सा नेम होता है मेथेनोइक, और एसिड खाजा, और लास्ट में क्या लगा दो दोस्तों, एनहाइड्राइड, क्योंकि एनहाइड्राइड अपने आप में ही कहता है कि mixture of two carboxylic acid, तो क्या नेम हो गया, मेथेनोइक एनहाइड्राइड। इसका फॉर्मिक एनहाइड्राइड दे रखा है, फॉर्मिक एनहाइड्राइड सिंपल नेम है, कॉमन नेम है दोस्तों इसका।
चलो नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो इक्कीस नंबर सवाल देखो बोला ये वन और वन टू है, यहाँ पे देखो वन टू थ्री, इसका मतलब कालिए की पोजीशन चेंज हो गई, तो इन दोनों का आपस में रिश्ता क्या हो गया, पी आई का। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, दे रखा है कि how many structural isomer of formula C six H three C three H six और बी आर और कालिया दे रखा है दोस्तों। कितने कार्बन दे रखे हैं अपने को, तीन। यहाँ पे बी आर लगाइए, इसी पे कालिया लगा दो। फिर आपने क्या कर दिया दोस्तों, पोजीशन चेंज कर दी कि बी आर को यहीं रखा, सी एल को यहाँ लगा दिया। फिर आपने क्या कर दिया, इन दोनों में अदला बदली कर दी कि कालिए को यहाँ ले आए, बी आर को यहाँ कर दिया। फिर आपने क्या कर दिया दोस्तों, इनकी पोजीशन बी आर और सी एल कर दी। फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों कि बीच वाले पे तीनों लगा दो, उसी पे भूरिया और उसी पे कालिया बैठा है। कितने आइसोमर बन गए दोस्तों, पांच। ये मिले one two three four five. चलो आगे वाले सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, आई यू पी ए सी name पूछा है। देखिए प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप कौन है भला, कार्बोक्सिलिक एसिड, तो वन नंबर टू नंबर, उसके बाद में डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड को मेन चेन में काउंट करते हैं, यानी कि वन टू थ्री। ये कौन सा ग्रुप आ गया दोस्तों, टू इथाइल प्रोप और इनोइक एसिड। देखो भला कौन है, टू पे इथाइल आ रहा है, टू पे इथाइल, टू पे इथाइल आ रहा है। यहाँ वन हाइड्रोक्सी दे दिया, इसका मतलब ये नहीं हो सकता, प्रोप टू इनोइक एसिड, इसका मतलब ये अपना कौन सा हो गया, आंसर हो गया। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो देखो क्या कर रहा है, in the following structure which one is having staggered form with maximum dihedral between C S three C S three, यानी कि C S three C S three के बीच में द्वितल कोण का मान सांतरित रूप में सबसे ज्यादा किसमें है दोस्तों। अब आपको पता है कि C S three C S three को आपने क्या किया है दोस्तों, साठ डिग्री पे रोटेशन किया तो कौन सी फॉर्म बन गई, गाउच, यानी कि घोचे फॉर्म। इसका मतलब ये देखो इनका बॉन्ड एंगल कितना है, साठ डिग्री है। यहाँ एक दूसरे के ऊपर नीचे है और C S three C S three देखो एक दूसरे के क्या है भला, C S three C S three A कितनी दूर है, एक सौ बीस डिग्री है। इसका मतलब ये कौन सी है, पार्शियली एक्लिप्स्ड फॉर्म है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो C S three C S three एक दूसरे के ऊपर आ गए तो फुली एक्लिप्स्ड फॉर्म हो गई, यही हुई। यहाँ देखो C S three C S three की अगर अपन बात करें, यहाँ पे जीरो डिग्री है डाईहाइड्रल एंगल, यहाँ C S three C S three एक दूसरे के एंटी में आ गए तो बॉन्ड एंगल कितना हो गया, यानी कि डाईहाइड्रल एंगल कितना हो गया वन एटी। इसका मतलब सबसे बड़ा इसी में ही है दोस्तों, क्या चीज, डाईहाइड्रल एंगल। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो क्या पूछा है, the total number of carbon carbon sigma bond in mesityl oxide. बहुत ही प्यारा सवाल, आपको पता है कार्बोनिल कंपाउंड में जो टेबल बनी है उसके सबसे लास्ट वाला एग्जांपल मेसिटिल ऑक्साइड क्या होता है दोस्तों, C S three C S three ketone, acetone से मिलता है ये। तो यहाँ पे आपने सी एच सी ओ और सी एस थ्री यानी कि एसीटोन का आपने एल्डोल कंडेंसेशन करवा दिया तो ये मिलेगा मेसिटिल ऑक्साइड मिल गया दोस्तों। तो मेसिटाइल ऑक्साइड की अगर अपन बात करें तो देखो इसमें कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड पूछा है, तो कार्बन कार्बन एक दो तीन, क्योंकि एक सिग्मा एक पाई है, एक दो तीन चार पांच, कितना आंसर आ गया फोर्थ।
ये मिला। चलो आगे बढ़िएगा, क्या दे रखा है दोस्तों सवाल नंबर ट्वेंटी छह नंबर सवाल क्या कह रहा है कि number of chiral carbon atom in glucose, non cyclic की बात हो रही है दोस्तों। तो ग्लूकोज की शक्ल बना लो, सी एच ओ एच, यहाँ पे C H O H, C H O H और सी एच ओ एच और लास्ट में क्या लिखते हैं C H two O H. देखो दोस्त ये ग्लूकोज है, आपको पता है थर्ड नंबर का कार्बन का OH क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड में, बाकी सारे राइट हैंड साइड में होते हैं। तो ये कायरल है, ये कायरल है, ये कायरल है, तो कितने कायरल मिल गए दोस्तों, चार कायरल सेंटर यानी कि कायरल कार्बन सेंटर मिल गए, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे अपन बात करें तो क्या कह रहा है दोस्तों, प्रायोरिटी ऑर्डर पूछ रहा है फंक्शन ग्रुप की। सबसे पहले आपको पता है कौन आता है, carboxylic acid, sulphonic acid, anhydride, ester, acid halide, acid amide, cyanide, isocyanide, aldehyde, ketone, alcohol, thioalcohol, amine, double bond, triple bond, यही आते हैं दोस्तों। तो देखो इसमें क्या क्या दे रखा है, कीटोन, एल्डिहाइड, OH और एन एच टू दे रखा है। तो इसका मतलब एल्डिहाइड पहले आएगा, कीटोन बाद में, अल्कोहल और एन एच टू में से अल्कोहल पहले आता है। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, एल्डिहाइड, कीटोन, उसके बाद में अल्कोहल और ये आएगा। चलो आगे बढ़िएगा दोस्तों, क्या दे रखा है अपने को, लॉन्गेस्ट चेन पूछ रही है दोस्तों कि क्या है सबसे, इस सवाल में क्या पूछा जा रहा है कि number of carbon in main chain. देखो इसमें ढूंढे तो एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच छह, इसमें ढूंढे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सात वाली बड़ी है। इसका मतलब मेन चेन में, लॉन्गेस्ट चेन में कितने कार्बन है दोस्तों, सबसे बड़ी वाली में कितने कार्बन है, सात, निभाना साथी। अब नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो उनतीस नंबर सवाल क्या पूछा जा रहा है, which of the following compound does not have molecule formula. किसका मॉलिक्यूल फॉर्मूला नहीं है दोस्तों। अब आप इसकी डीयू निकाल सकते हो, डीयू डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, असंतृप्तता की कोटि निकालने के लिए क्या होता है दोस्तों, फॉर्मूला होता है कि सी एक्स एच और वाई के लिए, यानी कि हाइड्रोकार्बन के लिए, ऑक्सीजन के लिए अपन जीरो मानते हैं। तो यहाँ पे क्या देखेंगे कि x plus one minus y by two, ठीक है, ऑक्सीजन के लिए जीरो माना जाता है। तो कितनी है भला कार्बन, पांच, पांच प्लस एक माइनस क्या आ जाएगा बारह बटा दो, बताइए कितना आ गया दोस्तों, जीरो बटा सन्नाटा आ गई, यानी कि छह माइनस छह जीरो हो गई। अब इसका मतलब इसमें कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, तो पेंटेनोल, पेंटेनोल कौन सा वाला, टू वाला, इसका मतलब ये बन सकता है टू मिथाइल साइक्लो। साइकिल कैसे बन सकती है दोस्तों, साइकिल बनाते ही आपने क्या बना दी, ये साइक्लो, और दो नंबर पे मिथाइल और एक नंबर पे OH, इसका मतलब इसमें दो हाइड्रोजन कम कर दिए, इसका मतलब ये शकल नहीं हो सकती, इसकी बाकी सारी शक्लें हो सकती है।
फिर क्या दे दिया, two methyl butane one ol, two methyl butane, यहाँ पे OH लगाओ और टू नंबर पे मिथाइल लगा दो। फिर क्या दे दिया दोस्तों, प्रोपेन, और वन नंबर पे क्या लगा दिया, O L, two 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 पे सी एस थ्री लगा दिया, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो इसका मतलब कौन सा आंसर नहीं है, आंसर हो गया दूसरा, यानी कि नहीं बनाया जा सकता दो नंबर। फिर देखिएगा दोस्तों क्या पूछा है, present in only one degree two degree hydrogen. अब इसमें देखिए कितने टाइप के कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है। देखो ये वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है, ये भी थ्री डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये टू डिग्री है और ये वन डिग्री है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये इस कार्बन एक नन्ही सी जान पे तीन तीन सी एस थ्री लगाकर छोड़ दिए और इधर भी कार्बन से अटैच है, इसका मतलब ये कैसा हो गया, फोर डिग्री। तो सारे मिलेंगे दोस्तों one degree, two degree, three degree, four degree carbon present है दोस्तों। थर्टी वन नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, the number of sigma and pi bond and lone pair of electron in benzyl alcohol will be respectively. तो देखिए दोस्तों बेंजाइल अल्कोहल आपको पता है टोलुइन है, टोलुइन में से एक हाइड्रोजन अगर निकाल दें तो उसे अपन क्या बोलते हैं, बेंजाइल। अब ये बेंजाइल हो गया, यहाँ पे क्या लगा दो दोस्तों, OH। अब आपको पता है ऑक्सीजन के पास कितने लोन पेयर होते हैं, दो, तो लोन पेयर कहानी दो, इसका मतलब पहले और दूसरे में से एक आंसर। फिर सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड में काउंट कर लो, पाई बॉन्ड कितने हैं, तीन, इसका मतलब दोनों में से कोई भी हो सकता है। आगे बढ़िए, सिग्मा बॉन्ड से काम चलेगा। अब आपको पता है कि बेंजीन में कितने सिग्मा बंध होते हैं, बारह, कार्बन कार्बन के बीच में छह और छह हाइड्रोजन हो गए, और हाइड्रोजन की जगह पर अब क्या लगा दिया आपने, ये लगा दिया, तो इसका मतलब इस बॉन्ड को काउंट कर लिया आपने, कितने मिले, बारह सिग्मा, बारह और दो चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह और एक ये सोलह, तो इसका मतलब कौन सा आंसर आ गया दोस्तों, क्योंकि सी ओ और एच के बीच का तो बॉन्ड गिनोगे आप, तो बारह और दो चौदह पंद्रह, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ गया सोलह। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे दिया, टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप। अब tertiary butyl, di tertiary butyl दे रखा है दोस्तों। टर्सरी ब्यूटाइल ग्रुप कौन सा होता है, ये वाला ही, और क्या दे दिया, डाई दो बार दे दिया और कीटोन दे दिया दोस्तों। तो यहाँ C S three, C S three और सी एस थ्री, यही हुआ। नंबरिंग कर लो दोस्तों, one two three four five, numbering उधर से करेंगे जिधर से सी ओ को कम नंबर मिले, किधर से भी कर लो, सी ओ कह रहा है भलाई किधर से आजा। दो नंबर पे सी एस थ्री है, दो नंबर पे सी एस थ्री है, चार नंबर पे सी एस थ्री है, चार नंबर पे, तो क्या लिखोगे, दो दो चार चार, चार बार कोई चीज आए तो क्या यूज करेंगे, टेट्रा, ठीक है। और क्या लगा दोगे दोस्तों, कौन आ रहा है, मिथाइल आ रहा है, और क्या लगा दोगे, पेंट, और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, और थ्री नंबर पे कौन आ रहा है, ओन। देखो भला कौन है, दो दो चार चार tetra methyl pentane three one, इसका मतलब कौन सा आंसर हो गया, थर्ड, यही हुआ। चलो आगे बढ़िए, क्या दे रखा है दोस्तों, इसकी भुंडी सी शक्ल पूछी जा रही है कि कौन सी करेक्ट स्ट्रक्चर है। आप देखो One chloro one four chlorophenyl, इसका मतलब वन पे ये अटैच है। Three three dimethyl but one ene, तो ब्यूट ब्यूट बोले तो देखो चार कार्बन लिखो पहले तो, एक दो तीन चार। अब नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार, जैसे जैसे अगला कह रहा है वैसे वैसे करते जाओ। कह रहा है कि एक नंबर पे सी एल लगा दो, लगा दो साहब। फिर वो क्या कह रहा है, एक नंबर पे ही फोर क्लोरोफिनाइल लगा दो, तो इसका मतलब यहां पे क्या लगाना पड़ेगा आपको, फिनाइल लगाना पड़ेगा। और इसके चार नंबर पे क्या लगाने पड़ेंगे, सी एल। यानी कि अपन एस को कैसे लगा सकते हैं, अपन ऐसे लिखेंगे कि ये आपके क्लोरोफिनाइल एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, इसका मतलब ये कौन सी पोजीशन पे हो गया, पेरा पोजीशन पे। यस करो। अब आगे बढ़िए, क्या दे रखा है दोस्तों, ये आपने अटैच कर दिया। फिर कह रहा है कि वन टू थर्ड नंबर पे C S three C S three लगा दो, और फिर क्या कह रहा है, वन नंबर पे इन लगा दो, वन नंबर पे इन लगा दो। देखो इसकी शकल कैसे लिखोगे, एक नन्ही सी जान पे तीन तीन सी एस थ्री, आगे देखो किस पे है सी एस थ्री, इस कार्बन पे तीन सी एस थ्री है क्या, नहीं है। इस कार्बन पे तीन सी एस थ्री, तीन सी एस थ्री, देखो ये वाला कार्बन, उसके बाद में सी एच डबल बॉन्ड, फिर इस पे कालिया और ये लग दिया, इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सी एच सी एच। इस पे देखो इसमें और इसमें, इसमें कालिया नहीं है, इसमें कालिया है, इसका मतलब कौन सा आंसर मिलेगा आपको, दूसरा। यस नो। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को सवाल नंबर कौन सा दे रखा है, थर्टी फोर नंबर सवाल। क्या कह रहा है दोस्तों, in which of the following molecule carbon atom, जिस पे मार्क लगा रखा है, जिस पे तारा को बिठा रखी है, उसके बारे में पूछा जा रहा है कि कौन सी एसिमेट्रिकल है यानी कि कायरल है। ढूंढो, इस पे चारों ग्रुप डिफरेंट है, इसका मतलब ये कायरल है। इस पे चारों ग्रुप डिफरेंट है, इसका मतलब ये भी कायरल है। इस पे देखो C S three ethyl O H H, ये भी कायरल है। यहाँ पे देखो मिथाइल मिथाइल दे दिया दोस्तों, इसका मतलब ये अकायरल हो गई। तो ए बी सी किसमें देखो आंसर में, ए बी सी, इसका मतलब दूसरा आंसर आ गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो which of the following following structure is isomeric with the molecule A given below. देखिएगा दोस्तों क्या दे रखा है अपने को, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ए का कौन सा आइसोमर है। आइसोमर की अगर अपन बात करें तो देखो कौन है आइसोमर। आइसोमर का मतलब है कि H और इथाइल और सी एस थ्री और बी आर अगर दो लोगों में चेंज हो जाए, दो लोग या फिर चारों ही चेंज हो जाए, तो इसका मतलब वो क्या है, इनएंशियोमर है। और केवल तीन लोग आपस में चेंज हुए हैं, इसका मतलब वो क्या है, भला आइडेंटिकल है। तो देखिएगा दोस्तों इनएंशियोमर पूछा है, यानी कि उल्टा आना चाहिए, उसकी मिरर इमेज आनी चाहिए। तो देखिए आप चाहो तो इसका आर एस नोमेनक्लेचर करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलो कहानी स्टार्ट करते हैं। H वैसे का वैसा है, यहाँ पे देखो बी आर वैसे का वैसा है, बी आर वैसे का वैसा है, ये दोनों ये दोनों चेंज हो गए दोस्तों, इसका मतलब ये कैसा है, इनएंशियोमर।
दो आपस में बदले, इसका मतलब क्या हो गया, ओड नंबर में स्विच, और ओड नंबर में स्विच होते ही कैसा हो गया, इनएंशियोमर। अब यहां देखिएगा क्या दे दिया दोस्तों, बी आर वैसे का वैसा है, है क्या, नहीं है। सी एस थ्री वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। एच वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। इथाइल वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। अब देखो किसमें चेंज हुआ होगा, अपने को बी आर यहाँ चाहिए, इथाइल यहाँ चाहिए, सी एस थ्री यहाँ चाहिए और एच यहाँ चाहिए। इसका मतलब आप इथाइल को यहाँ कर दो, इथाइल यहाँ कर दिया और बी आर यहाँ कर दिया। कितनी बार स्विच हुआ बताओ, एक बार। कितनी बार, एक बार। और फिर आपने H यहां कर दिया और सी एस थ्री यहां कर दिया, कितनी बार स्विच हुआ, एक बार इनमें स्विच हुआ और एक बार इनमें स्विच हुआ है, तो कितनी बार स्विच हो गया बताओ, दो बार। और दो किसमें आता है, आइडेंटिकल, इसका मतलब ये आइडेंटिकल हो गया दोस्तों, वैसे का वैसा। आर एस नोमेनक्लेचर निकाल कर देख सकते हो कैसा मिला, समरूप। अब देखो आगे कहानी स्टार्ट करते हैं। सी एस थ्री वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। इथाइल वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। ये सी एस थ्री वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। इसका मतलब चलो घुमाया होगा अगलों ने, तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो घुमाओ, यहाँ पे अपने को क्या चाहिए बताओ, इथाइल, तो आपने इथाइल यहाँ कर दिया और सी एस थ्री यहाँ ले आए। कितनी बार स्विच हुआ बताओ, एक बार, लेकिन वैसा नहीं बना। अब अपने क्या कर दिया कि सी एस थ्री को यहाँ कर दिया और बी आर यहाँ ले आए, तो कितनी बार स्विच हो गया, एक बार और स्विच हो गया, तो एक एक, इसका मतलब इवन नंबर स्विच। ये कैसा बन गया दोस्तों, आइडेंटिकल, ये भी समरूप है। फिर इसमें देखो इथाइल वैसे का वैसा है, ये तीनों आपस में बदले हैं, इसका मतलब आप इसमें चेंज कर दो कि हाइड्रोजन यहां कर दो और बी आर यहां कर दो। कितनी बार स्विच हो गया दोस्तों, एक बार। फिर आप क्या करोगे, यहाँ पे अपने को क्या चाहिए, बी आर नहीं चाहिए, यहाँ सी एस थ्री चाहिए, तो इसका मतलब सी एस थ्री और बी आर। कितनी बार स्विच कर दिया दोस्तों, एक बार। तो कितनी बार हो गया, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, दो बार। दो किसमें आता है, इवन नंबर में, आइडेंटिकल हो गया दोस्तों, ये भी आइडेंटिकल, इसका मतलब इनएंशियोमर पूछा गया था, कौन आ गया दोस्तों, पहला आंसर। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या पूछा गया है दोस्तों, which of the following are secondary bromide. ढूंढो दोस्त कौन है, दो डिग्री एमाइड, यानी कि ये तो कैसा है एक डिग्री, ये देखो दो डिग्री, ये कैसा है एक डिग्री, ये भी एक डिग्री है, इसका मतलब कौन सा आंसर, दूसरा। Match the structure of compound given in column first को सेकंड के साथ में मिला दो दोस्तों। अब ये देखो कौन सा है, आइसोप्रोपाइल हैलाइड है, मिलाओ दोस्तों आइसोप्रोपाइल हैलाइड यानी कि क्यू। उसके बाद में ये देखो कौन सा ग्रुप है, एलाइल ग्रुप है, तो मिलाओ दोस्तों एलाइल ग्रुप के साथ में। ये कौन है, एराइल ग्रुप है, एराइल बोले तो फिनाइल, यस करो जी हाँ। उसके बाद में देखो क्या दे रखा है, विनाइल, कहाँ विनाइल are, तो मिलाओ दोस्तों Q S P R, Q S P R, Q S Q S P R, Q S P R, Q S R P हो गया, इसका मतलब फर्स्ट आंसर आ गया क्यू एस पी आर। सवाल नंबर थर्टी आठ देखो दोस्तों क्या दे रखा है, अब नेम का है दोस्तों, कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ में मिला दो, स्ट्रक्चर को नेम के साथ में। तो देखिए अब नंबरिंग कहां से करेंगे, डबल बॉन्ड को कम नंबर मिलना चाहिए, एक दो तीन चार पांच, मिलाओ दोस्तों, चार ब्रोमो चार ब्रोमो टू पेंटीन, चार ब्रोमो टू पेंटीन कौन है दोस्तों? तो चार ब्रोमो टू पेंटीन, इसका मतलब इसी के साथ मिल गई है। अब देखो नंबरिंग कहां से करोगे, डबल बॉन्ड से, कि डबल बॉन्ड को कम नंबर मिले, एक दो, इधर से कर रहे हो तो एक दो, तीसरे नंबर पे आ रहा है, इसका मतलब one two three four five. चार ब्रोमो थ्री मिथाइल, चार bromo three methyl pent two ene, सही है, इसका मतलब मिला दो इसके साथ। फिर इसमें देखो यहां से वन टू, यहां दोनों हाइड्रोजन लगे हुए हैं, one two one two one two, ठीक है। तो इसका मतलब नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से प्रतिस्थापी के साथ साथ डबल बॉन्ड को भी बेचारे को कम नंबर मिले, क्योंकि डबल बॉन्ड को तो कम देना ही देना है, प्रतिस्थापी को भी कम मिल जाए। तो one bromo one bromo two methyl but two ene, चार ही कार्बन है, इसका मतलब मिला दो इसके साथ। अब देखो नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से डबल बॉन्ड को कम मिले, डबल बॉन्ड के साथ साथ प्रतिस्थापी को भी कम मिल जाए। One bromo two methyl, one bromo two methyl two pentene, इसका मतलब मिला दो इसके साथ। देखो ए बी सी डी किसी में आ रहा है, A B C D, A B C D, A B D C हो गया, इसका मतलब ए बी सी डी, यही हुआ। चलो आगे बढ़िएगा, क्या दे रखा है दोस्तों, थर्टी नाइन नंबर सवाल मिला दो। सीने में हो एल्डिहाइड उसे कहा जाता है सीनेम एल्डिहाइड। क्या लिखोगे दोस्तों, सीनेम एल्डिहाइड, सीने में हो, सिनेमोन से बनाया जाता है दोस्तों, दालचीनी है ना। वन टू थ्री, क्या लिखोगे, three phenyl, three phenyl prop two enal, यानी कि आर के साथ मिला दो। एसिटोफिनोन आपको पता है दोस्तों क्या होता है, acetophenone C S three C O P H, acetophenone कहाँ दे रखा है दोस्तों, इसका आई यू पी ए सी नाम लिखोगे अब वन टू, तो वन फिनाइल एथेनोन एस के साथ, सनम के साथ मिला दो। एक्रोलीन क्या होता है दोस्तों, एक्राइल कब यूज करते हैं, कुल कार्बन की संख्या तीन हो, दूसरे नंबर पे डबल बॉन्ड हो तो एक्राइल, एक्राइल एल्डिहाइड भी बोलेंगे, एक्रोलीन भी बोलेंगे। तो देखो भला कौन है acrolein, acrolein one two three prop two enal, इसका मतलब पी आ गया। मेसिटाइल ऑक्साइड आपको पता ही है दोस्तों क्या होता है भला, C S three C S three double bond C H C O और सी एस थ्री। नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से सी ओ को कम नंबर मिले। तो देखो भला four methyl pent two ene, four methyl pent three ene और टू ऑन, तो इसका मतलब क्यू के साथ मिला दो, R S P Q, R S P Q, R S P Q, R S P Q, R S Q P हो गया, इसका मतलब आर एस पी क्यू। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, सवाल नंबर फोर जीरो दे रखा है, which of the following statement is not wrong, कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा कथन गलत नहीं है, गलत नहीं है, नोट रॉन्ग, इसका मतलब सही है, सही पूछा इसने।
देखो सवाल को ढंग से पढ़ना दोस्तों, स्टेटमेंट is not wrong, यानी कि गलत नहीं, गलत नहीं, गलत नहीं, कथन गलत नहीं है, इसका मतलब सही सही ढूंढना है। फॉर्मेल्डिहाइड की स्ट्रक्चर कैसी होती है दोस्तों? फॉर्मेल्डिहाइड प्लेनर होता है, एस पी दो हाइब्रिड होता है, इसका मतलब ये सही है। इसका काल बेंजाइल अल्कोहल बोलते हैं दोस्तों, टोलुइन में से एक हाइड्रोजन निकाल के OH लगा दिया, इसका मतलब बेंजाइल अल्कोहल भी बोला जाता है, ये भी सही है। इसका आई यू पी ए सी नाम की बात करें तो एक दो, क्योंकि OH को कम नंबर देंगे, एक दो तीन चार पांच, तो क्या लिखा three methyl, three methyl pent two ene, दो नंबर पे ईन आ रही है, वन टू डाई ओल, इसका मतलब ये भी सही है, तो इसका मतलब तीनों सही है दोस्तों, तो फर्स्ट ए बी सी तीनों सही है। चलो आगे बढ़े तो क्या दे दिया भला इकतालीस नंबर सवाल, थ्री डिग्री अमाइन पूछा है दोस्तों कि यानी कि नाइट्रोजन के साथ इधर भी आर उधर भी आर, थ्री डिग्री अमाइन होना चाहिए। अब इसमें देखो इथाइल मिथाइल, इथाइल एक साइड में इथाइल लगा दिया, एक साइड में मिथाइल लगा दिया, इसका मतलब एक एच आएगा, ये तो दो डिग्री होगी। टर्सरी ब्यूटाइल की अगर अपन बात करें तो ये होगी दोस्तों, ये तो एक डिग्री होगी क्योंकि नाइट्रोजन की दुनिया अलग होती है, नाइट्रोजन खुद कितने कार्बन से अटैच है वो उसकी डिग्री है। एनिलीन आपको पता है दोस्तों, क्या दे दिया भला सी एस थ्री एन पे मिथाइल एनिलीन दे दिया, ये भी दो डिग्री है। यहाँ पे ये कैसा था, दो डिग्री था। यहाँ पे ट्राई इथाइल यानी कि इधर भी इथाइल उधर भी इथाइल, ठीक है, और इधर भी इथाइल, तो नाइट्रोजन ये कैसा हो गया, थ्री डिग्री हो गया, तो यही आंसर आ गया ट्राई इथाइल एमाइन। चलो आगे बढ़ते हैं, क्या दे रखा है दोस्तों सवाल नंबर बयालीस क्या पूछ रहा है कि which of the following does not have D configuration, किसका डी नहीं है दोस्तों। आपको पता है कार्बोहाइड्रेट के केस में हाईएस्ट नंबर के कायरल कार्बन को कंसिडर करेंगे, तो देखो highest number one two three chiral carbon, third number वाला है OH राइट हैंड साइड में है तो डी यूज करेंगे। इसमें देखो दोस्तों अब ये ऐसा नहीं है, सही फिशर फॉर्मूला होना चाहिए। सही फिशर फॉर्मूला क्या कहता है कि वर्टिकल लाइन पर टॉप पर number one carbon according to I U P A C, और वर्टिकल लाइन पर क्या होनी चाहिए, मेन चेन, लेकिन मेन चेन तो ये यहाँ बैठी है क्योंकि एक दो तीन चार ये तो इधर हो गया, तो आपको यहाँ C H two O H लाना पड़ेगा। इसका मतलब ओड नंबर में स्विच कर दोगे तो इनंसियोमर बन गया, आपको इनंसियोमर नहीं बनाना, आइडेंटिकल बनाना है, तो इसका मतलब OH इधर गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, OH इधर लाना पड़ेगा और H इधर लाना पड़ेगा, क्योंकि आपने एक बार चेंज किया फिर दूसरी बार किया, तो क्या हो गया इवन नंबर में, देखो कैसा हो गया, L हो गया क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में आ गया। अब यहाँ पे देखो ये क्या बना बैठा है दोस्तों, अक्षय कुमार बना बैठा है। क्यों? क्योंकि क्या करना पड़ेगा, इसको रोटेट करना पड़ेगा, तो रोटेट कर दो दोस्तों, क्योंकि इसके सिर नीचे है टांगे ऊपर है, इसका मतलब इसको सीधा करोगे, सीधा हो जा भैया, तो यहाँ पे आप रोटेट करोगे। अगर वर्टिकल लाइन पूरी कंप्लीट, अगर वर्टिकल लाइन को एक सौ अस्सी पे रोटेट तभी करेंगे दोस्तों जब आपको फिशर फॉर्मूला सही है, और सही है और वो ठीक क्या दे रखा है आपको एक सौ अस्सी पे उल्टा दे रखा है, तभी उसी कंडीशन में यानी कि मेन चेन वर्टिकल लाइन पर दे रखी है तब अपन उल्टा कर देंगे। क्यों? क्योंकि नंबर वन कार्बन यहाँ बैठा है, तो देखो OH इस साइड में आ गया, तो इसका भी कॉन्फ़िगरेशन डी हो गया। यहाँ पे देखो एक दो, अब इसको भी चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे आपने क्या कर दिया दोस्तों, C H two O H ले आए, दो बार स्विच करना पड़ेगा, तो एक बार किया तो OH यहाँ आ गया, फिर H यहाँ कर OH यहाँ, तो देखो किस साइड में आ गया, राइट हैंड साइड में, तो D, इसका मतलब कौन सा आंसर, जिसका D नहीं है वो दूसरा है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो I U P A C name आपको पता है, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड सेम नंबर पे है, तो नंबरिंग अपन कहाँ से करते हैं, डबल बॉन्ड से, क्योंकि डबल बॉन्ड में ईन आता है, ट्रिपल बॉन्ड में आइन आता है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, फोर नंबर पे प्रोपाइल, फोर नंबर पे प्रोपाइल, फोर नंबर पे प्रोपाइल, देखो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या बढ़ोगे आप आगे, साथ निभाना साथिया के लिए हेप्ट यूज करोगे तो हेप्ट, एक नंबर पे ईन और छह नंबर पे आइन, इसका मतलब ये सही है। यहाँ दो नंबर पे दे दिया और यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड से नंबरिंग कर दी, इसका मतलब नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से डबल बॉन्ड को कम नंबर मिले। अगर अपन क्या देखते हैं कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को सेम नंबर मिल रहा है तो डबल बॉन्ड से नंबरिंग करते हैं, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को सेम नंबर नहीं मिलता तो जो नजदीक में वहीं से कर देंगे, चाहे वो डबल बॉन्ड हो चाहे वो ट्रिपल बॉन्ड हो। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, चौवालीस नंबर सवाल, करेक्ट स्टेटमेंट की बात कर रहा है दोस्तों, तो ढूंढो कौन है। हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन यानी कि इसका एस पी टू होता है और ट्राइगोनल प्लेनर यानी कि ट्राइगोनल प्लेनर शेप होती है, ये सही है। The hybridization of carbon C S three C L, इसका मतलब एस पी तीन है, टेट्राहेड्रल होता है, ये भी सत्य घटना पर आधारित बात है। Hybridization of S C N, S P संकरण होता है और लीनियर हो गई, इसका मतलब तीनों क्या हो गए दोस्तों, राइट, एकदम सत्य घटना पर आधारित बातें हैं तीनों। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, पैंतालीस नंबर सवाल, देखो ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड को मिला दो दोस्तों डी के साथ में, यानी कि एल्काइन के साथ में, ये कौन है, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये कौन है दोस्तों, कीटोन, और ये कौन है, एस्टर, तो मिला दो दोस्तों D A C B, D A D A C B, D A C B, D A D A B C कर दिया, यहाँ पे सी बी आना चाहिए था, डी ए सी बी, इसका मतलब कौन सा आंसर हो गया, D A C B, third answer. Next non benzenoid की अगर अपन बात करें तो दोस्तों नॉन बेंजीनोइड कौन है दोस्तों, शकल जिसकी बेंजीन जैसी ना हो, ठीक है, बट एरोमेटिक होना चाहिए, इसका मतलब ट्रोपोलोन है, tropolone, double bond double bond double bond और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ डबल बॉन्ड है दोस्तों, तो यानी कि ये ट्रोपोलोन हो गया, ठीक है, एक ट्रोपोन और एक ट्रोपोलोन, अब दो होते हैं, ये कौन है, ट्रोपोन, ट्रोपोन, और ट्रोपोलोन में यहां पे क्या आएगा दोस्तों, OH, क्या आएगा, OH, ये ट्रोपोलोन हो गया, ठीक है। तो ट्रोपोलोन ये कैसा है, नॉन बेंजीनोइड एरोमेटिक है। टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन की शक्ल कैसी होती है दोस्तों, ये होती है टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन, ठीक है। और इसकी बात करें थायोफिन, थायोफिन की शक्ल कैसी होती है, यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये भी हेटेरोसाइक्लिक एरोमेटिक है। उसके बाद में नेप्थलीन आ गई दोस्तों, नेप्थलीन को आप जानते ही हो कैसी होगी, दो बेंजी आपस में चिपकी रहे और ऐसे चिपकी रहे कि हवा भी क्रॉस ना हो, इसका मतलब नॉन बेंजीनोइड देखो कौन है, आर के साथ मिला दो। एलिसाइक्लिक कंपाउंड कौन है दोस्तों, alicyclic, alicyclic aliphatic and T H F tetrahydrofuran, P के साथ मिला दो। बेंजीनोइड कंपाउंड कौन है दोस्तों, सनम यानी कि नेप्थलीन। हेटेरोसाइक्लिक एरोमेटिक कंपाउंड क्यों है, क्यू के साथ, तो R P S Q, R P S Q, R P आर पी एस क्यू के साथ में मिला दो दोस्तों, कौन सा आंसर आ गया, दूसरा। नेक्स्ट सवाल नंबर अपने को क्या दे रखा है NCERT का, बहुत ही खूबसूरत सा सवाल। ये कार्बेलाइलिक एसिड होता है दोस्तों। कौन होता है? कार्बेलाइलिक एसिड, कार्बेलिक हिंदी में बोलते हैं, कार्बेलिक एसिड, ठीक है। ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड भी बोला जाता है इसको। यस नो, जी हाँ, ठीक है। इसके यहाँ पे इस H को हटाकर OH लगा दें तो वो नींबू में पहुंच जाता है, यानी कि खट्टे फ्रूट्स में पहुंच जाता है, उसे क्या कहते हैं, प्यार से सिट्रिक एसिड कहा जाता है। बट ये क्या है, कार्बेलाइलिक एसिड है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्या दे दिया दोस्तों, number of alpha hydrogen given compound आपको दे रखा है दोस्तों, पी एच मुख्य क्रियात्मक समूह है, यानी कि प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप का ठीक पड़ोसी कार्बन अल्फा कार्बन, ये रहा अल्फा फंक्शन ग्रुप ये है, ये रहा अल्फा, कितने अल्फा एच हो गए दोस्तों, चार हो गए। तो आंसर क्या आ जाएगा, अल्फा हाइड्रोजन अपने से पूछा है चार, जो टोटोमेरिज्म में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिर अगर अपन बात करें तो देखो I U P A C name of the following organic compound, ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको दे रखा है C three C three four seven, ठीक है, ट्राई मिथाइल ऑक्टेन। तो देखो इसकी पहले तो शकल बनाओ, एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह और ये सात, नंबरिंग कर लो दोस्तों, एक दो तीन चार पांच छह सात। अब वो कह रहा है कि तीन नंबर पे और चार नंबर पे, तीन नंबर पे क्या लगा दो दोस्तों, सी एस थ्री लगा दो, चार नंबर पे क्या लगा दो, सी एस थ्री लगा दो। फिर कह रहा है सात निभाना साथिया, यानी कि ऑक्टेन, सॉरी आठ कार्बन दे रखा है तो आठ लगा दो, सात नंबर पे क्या लगा दो, सी एस थ्री। अब बताओ नंबरिंग क्या ये सही कर रखी है? अपन नंबरिंग उस ओर से करते हैं जिस ओर से सब्स्टिट्यूएंट को लेस नंबर मिले, इधर तो थर्ड मिल रहा है, इधर से सेकंड नंबर मिल रहा है, तो नंबरिंग अपन उधर से करेंगे जिधर से प्रतिस्थापी को क्या मिले, सब्स्टिट्यूएंट को क्या मिले, लेस नंबर। इसका मतलब नंबरिंग ये वाली सही है, ये वाली गलत है, इसका मतलब ये नाम भी गलत है। यस नो, नंबरिंग उस ओर से करेंगे, किस ओर से, यहां से करेंगे, one two three four five six seven और एट, इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत हो गया। सेकंड देखिए क्या कह रहा है, the number is done is such as that branch carbon atom at lowest possible number. इसका मतलब ये सही बोल रहा है, नामांकन उस प्रकार से करेंगे जिस शाखित कार्बन परमाणु को क्या मिले भला, यथासंभव न्यूनतम प्रतिस्थापी को मिले, ठीक है। तो इसका मतलब ये सही, ये गलत। तो इसका मतलब देखो स्टेटमेंट, पहला गलत दूसरा सही, कौन है, पहला गलत दूसरा सही है, पहला एंड दूसरा दोनों गलत हैं, दोनों सही हैं, दूसरा गलत है, इसका मतलब पहला गलत दूसरा सही, इसका मतलब चौथा आंसर हो गया। चलो आगे बढ़िए, क्या कह रहा है दोस्तों, C five H ten including G I की बात कर रहा है, स्ट्रक्चरल आइसोमर की बात कर रहा है दोस्तों। सी फाइव एच टेन बनाओ दोस्तों इसकी शकल, सी फाइव एच टेन, यहाँ पे डबल बॉन्ड बना दिया आपने, फिर आपने क्या कर दिया, यहाँ पे डबल बॉन्ड बना दिया, फिर आपने क्या कर दिया दोस्तों, अब चार वाली बना दी, यहाँ पे प्रतिस्थापी यानी कि सब्स्टिट्यूएंट लगा दिया आपने, यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट लगा दिया, फिर आपने क्या कर दिया दोस्तों, यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दिया, और यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट कर दिया, यस करो, पांच बन गई। अब ये जी आई शो करेगी नहीं करेगी, ये जी आई शो करेगी, देखो सिस और ट्रांस बना देगी, ठीक है। ये जी आई शो करेगी, नहीं कर सकती, नहीं कर सकती, दोनों पंखुड़ियां एक जैसी हो गई, इसका मतलब दो इसके बन गए, बाकी one two three four five और एक इसकी हो गई, तो छह, छह आंसर आ गया दोस्तों, क्योंकि दो इसकी हो गई, तीन चार पांच छह। कौन सा आंसर? दूसरा। चलो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। How many carbocation, carbocation is possible of molecule, तो सी फोर एच नाइन दे दिया दोस्तों। कितने कार्बोकेटाइन पॉसिबल हो सकते हैं, इसकी शक्ल बना दो, एक तो यहाँ कार्बोकेटाइन लगा दो, और फिर कितने कार्बोकेटाइन यहाँ लगा दो, फिर आप क्या बना सकते हो दोस्तों, सी फोर एच नाइन के कितने रेडिकल बना सकते हैं दोस्तों, चार बना सकते हैं, तो इसका मतलब इसके भी कितने रेडिकल बनेंगे, चार, इसका मतलब कार्बोकेटाइन कितने बन जाएंगे, चार। How many structural isomer possible for isomeric alcohol having the molecular formula C five H ten O including stereoisomers? Excluding, इसका मतलब क्या हो गया, त्रिविम समावयवियों को नहीं मिलाना है। तो कितने अल्कोहल बना सकते हैं दोस्तों, तो आपको पता है सी फाइव एच ग्यारह और यहाँ पे ओ एच, कितने रेडिकल बनाए जा सकते हैं दोस्तों, आठ। आपको मालूम होगा कि आपकी NCERT में तेरह पॉइंट एक, पुरानी वाली की बात कर रहा हूं, तेरह पॉइंट एक नंबर सवाल में ये सारे आठ के आठ आइसोमर बना रखे हैं, ठीक है। चलो कौन सा आ गया, आठ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। फिर अगर अपन बात करें तो तिहत्तर नंबर सवाल की, देखो दोस्तों इन दोनों का आपस में रिश्ता क्या है, देखो बी आर वैसे का वैसा है, एच ये है, यहाँ पे क्या दे रखा है सी एस थ्री, यहाँ पे क्या दे रखा है इथाइल, यहाँ पे क्या दे रखा है इथाइल, ओहो यहाँ पे इथाइल, इसका मतलब यहाँ और यहाँ में देखो दोस्तों एक कार्बन बढ़ा दिया है, इसका मतलब मोलिकुलर फॉर्मूला और स्ट्रक्चर फॉर्मूला दोनों ही सेम नहीं है, इसका मतलब ये आइसोमर नहीं हो सकता। इन दोनों के रिश्ते यानी कि ये आइसोमर की कहानी थी, ये नहीं हो सकते तीनों, इसका मतलब कौन होगा, एक कार्बन बढ़ गया, इसका मतलब ये इसके परिवार का सदस्य है, तो क्या हो गया दोस्तों, होमोलोगस, सहजातीय है। नेक्स्ट सवाल नंबर चौवन क्या कह रहा है दोस्तों, how many alcohol with molecular formula C four H ten O chiral in nature. Chiral कितने होंगे दोस्तों, अपन बना लेते हैं वन टू थ्री फोर, यहाँ पे OH आएगा, फिर अपने क्या कर देंगे दोस्तों, यहाँ पे OH आ जाएगा और यहाँ पे OH, और यहाँ पे अगर अपन बात करें तो अपने क्या आ जाएगा दोस्तों OH, ठीक है। अब कायरल ढूंढो, इसमें कायरल है नहीं है, इसमें कायरल है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो इसका मतलब कायरल पूछा है अपने से, कायरल इन नेचर, तो इसका मतलब डी और एल दोनों आंसर आ जाएंगे। तो कितने होंगे दोस्तों, एक डी और एक एल, यानी कि आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो the following is a correct structure structure of compound two hydroxy cyclopentane carbaldehyde. जैसे जैसे अगला कह रहा है वैसे वैसे करते जाओ। कह रहा है कि साइक्लोपेंटेन बनाओ, कार्बेल्डिहाइड लगा दो, नंबरिंग कर लो एक दो तीन चार, दो नंबर पे OH लगा दो, शकल इसकी किसके साथ मिली, दूसरे के साथ।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से मुख्य क्रियात्मक समूह को कम नंबर मिले, एक दो तीन चार पांच, तो चार नंबर पे क्या दे रखा है दोस्तों बी आर, और तीन नंबर पे क्या दे रखा है कालिया। तो चार नंबर पे बी आर और तीन नंबर पे कालिया, तो मिलाओ दोस्तों क्या देखोगे, चार नंबर पे ब्रोमो है, चार नंबर पे ब्रोमो है, तीन नंबर पे क्लोरो है, तीन नंबर पे क्लोरो है, पेंट दे रखा है, फोर इन दे रखा है, फोर इन दे रखा है, दो नंबर पे ओन दे रखा है, दो नंबर पे ओल दे दिया, इसका मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। कौन सा आंसर हो गया, पहला ही आंसर हो गया। ठीक है, चलो आगे बढ़िए। क्या दे दिया दोस्तों, सत्तावन नंबर सवाल कह रहा है कि staggered conformer anti is always more stable than gauche. Gauche form से हमेशा ज्यादा स्टेबल होगी ना, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के केस में gauche is more stable than anti staggered, yes no. ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है, ये तो इनकरेक्ट हो गया, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के केस में गाउच is more stable हो जाएगी। यहाँ क्या करें, staggered form has minimum steric crowding यानी कि स्टेरिंग स्ट्रेन, ये सत्य घटना पर आधारित बात है, इसका मतलब पहला सही दूसरा गलत। तो देखो दोस्तों पहला सही दूसरा, पहला गलत दूसरा सही। एक और ऑप्शन दे रखा है साइक्लोहेक्सेनोन एक्सहिबिट कीटोइनोल टोटोमेरिज्म, जी हाँ करेगी बेचारी, साइक्लोहेक्सेनोन दे दिया, इसका मतलब अल्फा हाइड्रोजन है तो ये कीटोइनोल टोटोमेरिज्म प्रदर्शित करेगी। तो पहला गलत, दूसरा और तीसरा दोनों सही, दूसरा और तीसरा सही। इसमें क्या रहा है कि पहला और दूसरा दोनों सही है, पहला इनकरेक्ट बट स्टेटमेंट, ये सेकंड और थर्ड सही है, कथन पहला गलत, सेकंड और थर्ड सही है, इसका मतलब ये आंसर हो गया। फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड are correct गलत हो गया, फर्स्ट और सेकंड are incorrect, इसका मतलब गलत हो गया, इसका मतलब कौन सा आंसर आ गया, दूसरा। हैलोफॉर्म ट्राई हेलोजन डेरिवेटिव किसका होता है दोस्तों, सी एच फोर का होता है। आप क्या बना सकते हो, एक्स थ्री, तो इसका मतलब मीथेन का होता है दोस्तों। नेक्स्ट आगे बात करें तो कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड कौन है, C W H carboxylic acid, ये कार्बोलिक एसिड होता है, ओ एच वाला है ना, ये एनिसोल होता है, ये एनिलीन है, इसका मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड पूछा इस बार आपने। Aldehyde and ketone, carbonyl group, अब एल्डिहाइड और कीटोन में क्या होता है दोस्तों, सी ओ ग्रुप, कौन सा कार्बन आया, एस पी दो, एस पी दो संकरित हो गया। ठीक है, नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो total number of optically active isomer of, ये दे दिया दोस्तों सी एच ओ, कितनी बार दे रखा है, दो बार, ग्लूकोज का छोटा भाई हो गया यानी कि होमोलोगस हो गई। तो यहाँ पे ओ एच ओ एच ये दे रखा है दोस्तों, तो देखो बोला C S three C S three, देखो कितने कायरल कार्बन हो गए, दो। ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर पूछे हैं दोस्तों, तो दो की दो लगा दो, कितना आंसर आ गया चार, क्योंकि ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर पूछा है तो आंसर आपको मिल जाएगा चार। ठीक है, दो की रियल कार्बन हो गए, दो की दो। यहाँ पे होमोलोगस, अब बताओ होमोलोगस कौन है दोस्तों, फिनोल और बेंजाइल अल्कोहल है, होमोलोगस है क्या, नहीं, फिनोल कोई और होता है, फिनोल ये है और बेंजाइल अल्कोहल आपको पता है ये होता है। अल्कोहल और फिनोल आपस में रिश्ते में क्या है दोस्तों, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स हो सकते हैं। अगर मोलिकुलर फॉर्मूला सेम है इसका मतलब ये होमोलोगस नहीं हो सकते। ये एक तो फिनोल दे दिया और एक क्या दे दिया दोस्तों, मेटाक्रिसोल दे दिया। मेटाक्रिसोल बोले तो एक सी एच टू का डिफरेंस आ गया, देखो सी एच थ्री लगा दिया, इसका मतलब ये फिनोल ये फिनोल ये सेम फैमिली के हैं, इसका मतलब ये दोनों होमोलोगस हैं। वन ब्यूटीन और टू ब्यूटाइन, इसका मतलब परिवार ही अलग अलग हो गया। एथेनॉल और एसीटोन परिवार अलग अलग हो गया, तो कौन सा आंसर, दूसरा। Which is correct statement, meso compound is optically active, गलत बात। मीजो कोई भी दे दिया आपको, यहाँ सी डब्ल्यू एच दे दिया, टाट फुटी हो उसे क्या कहते हैं दोस्तों, टार्टरिक एसिड। यहाँ ओ एच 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 और सी डब्ल्यू एच, ये देखो molecular symmetry, meso compound is optically inactive due to internal compensation और मोलिकुलर सिमेट्री। मोलिकुलर सिमेट्री होगी ना, आंतरिक संतुलन बोल दो। इनका आर एस निकाल के देखोगे तो एक आर आएगा और एक एस आएगा, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, कहानी खत्म कर देंगे, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया, गलत। Enantiomer can not have separate by fraction distillation, क्योंकि इनएंशियोमर किसको बोलते हैं, stereo isomer which are non superimposable mirror image to each other, यानी कि अगर अपनी ये हाथ मिरर में दिखाएंगे तो सामने से वो हाथ दिखा हाथ दिखाएगा, तो इसका मतलब ये एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं होंगे, नहीं होंगे तो इसका मतलब इसकी जो प्रॉपर्टीज होगी वो ही इसकी मिरर इमेज की होगी, तो इसका मतलब आप उसको गर्म करके हीट करके अलग अलग नहीं कर सकते, फ्रैक्शन डिस्टिलेशन से सेपरेट नहीं कर सकते, इसका मतलब ये सत्य घटना पर आधारित यानी कि साच बोल रही है। Racemic mixture is optically inactive, racemic mixture किसको बोलते हैं, equal molar mixture of enantiomers D और एल, यानी कि सम मोलर मिश्रण, इसका मतलब प्रकाशिक सक्रिय नहीं होता दोस्तों, क्या होता है, प्रकाशिक अक्रिय होता है, ये भी झूठ बोल रही है। ब्यूटेन बेचारे में कह रही है कि दो कायरल कार्बन या कायरल सेंटर है, झूठ बोल रही है, दूसरा आंसर आ गया। नंबरिंग किधर से करेंगे दोस्तों, नंबरिंग उधर से करेंगे जिधर से डबल बॉन्ड को कम नंबर मिले, कालिया भूरिया नहीं देखेंगे, अब क्या देखेंगे, डबल बॉन्ड को कम से कम नंबर, तो three bromo one chlorocyclohexene, सही बात बोल रहा है। I U P A C name of malonic acid, मेले में गई मेलोनिक एसिड, ओम्स गैप आपको पता ही है दोस्तों, मेलोनिक एसिड तो ये होता है, इसका नाम क्या हो गया, प्रोपेन, इथेन दे दिया, इसका मतलब गलत। ऑक्जेलिक एसिड आपको पता है दोस्तों C W H, C W H, इसका मतलब ethane one two dioic acid, ये सही है, ये सही है, ए और सी दोनों सही है, ठीक है। ओम्स गैप आपने पढ़ा है, Ohm's gap, oxalic acid, malonic acid, succinic acid, glutaric acid, adipic acid, pimelic acid, yes के नो, जी हाँ। चलो नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपको क्या दे दिया दोस्तों, पैंसठ नंबर सवाल। देखो दोस्त क्या कह रहा है, पैंसठ नंबर सवाल, number of structural isomer of C three C two H five, C two H five, इसका मतलब क्या बना सकते हो दोस्तों, एक तो ये बना सकते हो और एक साइड में ये बना सकते हो। कितने आइसोमर बनाए जा सकते हैं, दो, इसका मतलब ये सच बोल रहा है, संरचनात्मक समावेश की संख्या दो होगी, सही बात है। I U P A C name of anisilidine, anisilidine कौन सा दे रखा है, पेरा, पेरा एनिसिलिडीन, एनिसोल आपको पता है दोस्तों क्या होता है भला, ओ सी एस थ्री, और यहाँ पे एन एस टू लगा दिया तो इसका नाम क्या हो गया, पेरा एनिसिडीन, एनिसिडीन, ठीक है, एनिसिडीन। तो इसका नाम क्या हुआ, एनिलीन, मुख्य क्रियात्मक समूह है, मेन फंक्शन ग्रुप यही है, तो फोर मेथोक्सी एनिलीन, यहाँ पे फोर मिथाइल दे दिया, उसको तो क्या बोलते हैं, टोलुइडीन बोलते हैं, टोलुइडीन। ये सी एस थ्री है और यहाँ पे एन एस टू है, एनिसिडीन नहीं होता, ये टोलुइडीन होता है, इसका मतलब ये तो गलत हो गया, तो इसका मतलब ये इनकरेक्ट। ये कह रहा है anisidine, anisidine four methoxy benzenamine, सही बात है, एनिलीन बोल दो या बेंजेनामीन बोल दो, ये सही है, ये सही है। C four C four H eleven और एन में एट आइसोमर बनेंगे, जी हाँ, सी फोर एच नाइन और एन एस टू के कितने रेडिकल बनाए जा सकते हैं, चार। कितने बनाए जा सकते हैं, चार। फिर दो डिग्री अमाइन बनाओगे तो एक साइड में तीन कार्बन रख लो, एक साइड में एक, ये तीन के दो बन जाएंगे, कौन कौन से, एक तो प्रोपाइल और एक आइसोप्रोपाइल। फिर क्या कर सकते हो, दो दो इधर रख दो और दो इधर रख दो, इसका मतलब एक इसका बन गया। और एक तीन डिग्री बना दो, एक साइड में दो कार्बन रख दो, एक साइड में एक और एक साइड में एक, इसका मतलब एक दो और दो चार, चार और चार आठ, इसका मतलब ये सत्य घटना पर आधारित बोल रही है बेचारी, तो इसका मतलब ए सी डी तीनों सही हो गए, ए सी डी ढूंढो कौन है, ए सी डी, इसका मतलब फोर्थ आंसर, ठीक है, बी गलत हो गया बेचारा। जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करने के लिए आपको पता है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन होना चाहिए, सेकंड कंडीशन है रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन से अटैच ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए, ये नहीं शो कर सकती, दोनों ग्रुप डिफरेंट है, सिक्स मेंबर वाली नहीं कर सकती। ये देखो सी एल और सी एस थ्री दोनों अलग अलग हो गए, ये करेगी, टू ब्यूटीन करेगी क्योंकि ग्रुप अलग अलग हो गए, वन ब्यूटीन नहीं कर सकती, तो इसका मतलब डी और ई करेगी, केवल डी और ई दो लोग करेंगे, बाकी कोई नहीं कर सकता। चलो आगे बढ़िए। इनकरेक्ट आपको पता है दोस्तों ये एल्काइन का ही होता है, सच्ची बात है। फिर ये एल्कीन का ही होता है, ओहो ये अल्कोहल का नहीं हो सकता क्योंकि C N H two N plus दो होना चाहिए या फिर यहाँ पे ओ एच होना चाहिए था, ये अल्कोहल का नहीं हो सकता। फिर अगर अपन बात करें तो ये एल्काडाइन, एल्काडाइन और एल्काइन आपको पता है क्या होती है भला, F G I function group isomer, same ही तो हो गया, इसका मतलब ये और ये सही है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता दोस्तों। अल्कोहल का क्या होता है C N H two N plus दो ओ, या फिर आप सिंपल अल्कोहल का लिखना चाह रहे हो तो वन और ओ एच, दोनों सही है। चलो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया, which alkane would have primary and tertiary carbon, primary और टर्सरी कौन रखती है। देखो ये इसकी अपन बात करें तो पेंटेन एक डिग्री और दो डिग्री, ब्यूटेन एक डिग्री दो डिग्री, प्रोपेन दो नंबर दो नंबर दो नंबर दो नंबर, प्रोपेन सॉरी ब्यूटेन बना दिया मैंने, यहाँ मैं ऐसे लगा देता हूँ। तो देखो बोला क्या दे दिया दोस्तों, C S three C S three C S three C S three, यही हुआ एच एच और एच, ठीक है। तो ये एक डिग्री एक डिग्री एक डिग्री है सारे के सारे हाइड्रोजन, और चार डिग्री है कार्बन, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये दे दिया ब्यूटेन, यहाँ पे दो नंबर पे भी दे दिया और तीन नंबर पे भी दे दिया। ये देखो एक डिग्री है, तीन डिग्री है, तीन डिग्री है, एक डिग्री है, इसका मतलब यही आंसर आ गया two three di methyl butane, केवल एक डिग्री और दो तीन डिग्री पूछा था, ठीक है, टर्सरी थ्री डिग्री।
क्वाटरनरी होता तो चार डिग्री। आगे चलिए, hexane and two methyl pentane. Hexane क्या होती है दोस्तों? ये पेंटेन, हेक्सेन और पेंटेन, दो नंबर पे मिथाइल लगा दो। Number of carbon in main chain देखो चेंज हो गई, इसका मतलब श्रृंखला समावयवी हो गई, चेन आइसोमर हो गई। यस नो? चलो आगे बढ़िएगा, क्या दे रखा है सेवन जीरो नंबर सवाल, correct I U P A C name is. I U P A C name की अगर अपन बात करें तो नंबरिंग इधर से करेंगे, one two three four three methyl two methyl, ओहो थ्री मिथाइल आएगा, इसका मतलब यही इनकरेक्ट हो गया। यहाँ पे बात करें तो one two three four five, इसका मतलब पेंटेन दे रखा है, टू थ्री सही दे रखा है, one two three four five, four methyl pent two yne सही दे रखा है। नंबरिंग किधर से करेंगे, भूरिये से, one two three two bromo, ये सही दे रखा है, इसका मतलब पहले ही इनकरेक्ट हो गया। ठीक है, चलो आगे बात करें तो इकहत्तर नंबर सवाल, which of the following compound will have meso isomer. Meso बोले तो दो कायरल कार्बन, मीजो किसको बोलते हैं, stereo isomer which are more than one chiral carbon but have P O S और सी ओ एस। तो देखो दोस्तों इसमें तो ब्यूटेन में एक ही सी एल है और यहाँ पे दे दिया देखो सी एल सी एल, इसका मतलब मीजो सिमेट्री हो गई, more than one chiral carbon हो गया, ब्यूटेन आंसर आ गया। पेंटेन, पेंटेन बना दोगे तो आपको पता है सिमेट्री नहीं हो पाएगी, फिर यहाँ सी एल यहाँ सी एल, सिमेट्री नहीं हो सकती, एक साइड में दो कार्बन आ गए और थ्री में हो ही नहीं सकता, इसका मतलब कौन सा आंसर, दूसरा। मुख्य क्रियात्मक में कौन है, main function group C W H है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, थ्री मिथाइल टू ऑक्सो और ब्यूटेनोइक एसिड कहाँ है दोस्तों, ब्यूटेन कार्बोक्सिलिक एसिड लगा दिया, two methyl three oxo three oxo लगा दिया, two three methyl two oxo butanoic acid, इसका मतलब कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, यही थ्री मिथाइल वन टू गलत हो गया। मुख्य क्रियात्मक समूह यानी कि मेन फंक्शन ग्रुप एल्डिहाइड है दोस्तों, इसके लिए अब क्या यूज करेंगे अपन, फिनाइल। तो टू फिनाइल देखो कौन है, टू फिनाइल प्रोपेन प्रोपेनैल, इसका मतलब टू फिनाइल प्रोपेनैल, कौन सा आंसर आ गया दोस्तों, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो कौन सी है जो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं कर सकती। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए कायरल कार्बन चाहिए या P O S C O S absent चाहिए, इसका मतलब पेंटीन बनाओ दोस्तों, सारी पेंटीन ही है, बना लो, one two three four five बना के देखा आपने। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो टू मिथाइल थ्री मिथाइल दे दिया और टू पेंटीन दे दिया, फिर देखो वन पॉइंट तीन दे दिया और फोर नंबर पे मिथाइल दे दिया, वन पेंटीन दे दिया और थर्ड नंबर पे मिथाइल दे दिया और टू पेंटीन दे दिया और टू नंबर पे मिथाइल दे दिया। ढूंढो कायरल किसमें है दोस्तों, इसमें कायरल नहीं, इसमें कायरल नहीं, ये रहा कायरल, इसमें कायरल नहीं, इसका मतलब कौन है ये, three methyl one pentene, three methyl one pentene, इसका मतलब third answer. How many different alkene exist C four H ten uh, C four H eight which are structural isomer. C four H eight के क्या पूछा है दोस्तों, एल्कीन पूछी है दोस्तों। एक यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दो, ठीक है, स्ट्रक्चरल पूछा है तो इसका मतलब यहाँ लगा दो। कितनी बनाई जा सकती है दोस्तों, तीन ही बना सकते हो आप, ठीक है। रिंग आपको बनानी नहीं है, रिंग बनाते तो दो और बना लेते हैं, जी आई बनाते तो और बना देते, लेकिन अपने क्या पूछा गया है, सिर्फ एल्कीन पूछा गया है जो स्ट्रक्चरल आइसोमर्स है आपस में, ठीक है। चलो आगे बढ़िए।
सेवेंटी छह नंबर सवाल देखो, जी आई पूछा है दोस्तों, ये डबल बॉन्ड जी आई शो नहीं कर सकता, ये करेगा ये करेगा, तो दो की दो कितना आंसर आ गया दोस्तों, चार। इसका मतलब एसिमेट्रिकल वाला फॉर्मूला लगा दो। Which is correct statement, alkane show position isomer when number of carbon is four. Alkane alkane के लिए पीआई के लिए कितने कार्बन चाहिए आपको, कम से कम छह कार्बन चाहिए दोस्तों। चार वाली पोजीशन आइसोमर कैसे शो करेगी, नहीं कर सकती। कितने कार्बन चाहिए दोस्तों, एक दो तीन चार पांच छह और एक यहाँ पे, यानी कि कम से कम अपने को छह कार्बन चाहिए। कितने कार्बन चाहिए, छह कार्बन चाहिए। क्यों भला छह क्यों चाहिए अपने को, छह इसलिए चाहिए क्योंकि पांच कार्बन तो मेन चेन में होने चाहिए। एक आपने पंखुड़ी यहां लगा दी और एक पंखुड़ी आपने यहां लगा दी, अब ये पीआई, तो इसका मतलब यहां तो फोर ही दिया है, तो ये तो गलत हो गया। प्रोपीन शो जीआई नहीं कर सकती, propene G I show. Cyclohexane cyclohexanone tautomerism show करेगा, जी हाँ करेगा। देखो ये अल्फा है, ये अल्फा है। C four C six H fourteen कितने स्ट्रक्चरल आइसोमर बनाएगा दोस्तों, पांच बनाएगा, है ना, कितना बनाएगा, पांच। ठीक है, अपनी एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है ना कि कार्बन एक सी एच फोर, ठीक है, सी तीन कितने बना देगा, कुछ नहीं, एक ही बनेगा, और सी फोर वाला दो बनाएगा, सी फाइव वाला कितना बनाएगा, तीन बनाएगा, सी छह वाला पांच बनाएगा। ये दे रखा है कहां तक, कार्बन दस तक दे रखा है, वो कितने बनाएगा, सेवेंटी पांच बनाएगा, सेवेंटी फाइव। इसका मतलब ये भी गलत हो गया। कौन सा आंसर, थर्ड। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, the correct structure of one two di ethyl five methyl one methyl five propyl cyclooctane. तो साइक्लोऑक्टेन तो सारी है, वन टू डाई इथाइल देखो कौन है, one two di ethyl, one two di ethyl इसमें भी है, वन टू डाई इथाइल इसमें नहीं है, वन टू डाई इथाइल इसमें नहीं है, वन टू डाई इथाइल इसमें भी है, ठीक है, वन टू यहाँ पे भी है, वन टू, ठीक है, वन टू। फिर क्या कह रहा है वो, आगे बढ़िए, वन मिथाइल है तो इसका मतलब वन और टू मिथाइल है, इसका मतलब कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, फोर्थ। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों, क्या दे रखा है, which of the following are meso. Meso के लिए कंडीशन क्या है दोस्तों, more than one chiral carbon but have P O S C O S. More than one chiral carbon तो है बट पीओएस नहीं है, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता दोस्तों। More than one chiral carbon तो है बट पीओएस सीओएस नहीं है। यहाँ पे देखो दोस्तों क्या है, पीओएस है, more than one chiral carbon है, इसमें कायरल कार्बन नहीं है, तो इसका मतलब कौन सा, ओनली थर्ड आंसर आ गया। ठीक है, यानी कि सेकंड आंसर ओनली थर्ड आ गया। फिर ये इन दोनों की शक्ल देखो, क्या लग रहा है आपको शक्ल में, वन वन डाइक्लोरो इथीन, यहाँ पे देखो वन टू, यहाँ पे हो गया वन टू डाइक्लोरो, इसका मतलब इन दोनों का क्या हो गया, स्ट्रक्चर चेंज डिफरेंट हो गई दोस्तों, डिफरेंट पूछा ना, तो इसका मतलब स्ट्रक्चर डिफरेंट हो गई। फिर आगे बढ़िए, क्या दे दिया इक्यासी नंबर सवाल, अगला कह रहा है कि six six bromo five chloro five ethoxy और टू मिथाइल हेप्टेनोइक एसिड, तो one two three four five six seven carbon हो गए, one two three four five six seven heptane मांग रहा है, one two three four five six seven, one two three four five six seven. ये देखो क्या दे दिया, कीटोन, ये देखिए क्या दे दिया, एस्टर, ये देखो बूंदी सी शकल दे दी और यहाँ एथॉक्सी दे दिया। अगले ने क्या पूछा है, एथॉक्सी, इसका मतलब कौन सा आंसर, सेकंड। यस कनो जी हाँ। इनएंशियोमर्स are, enantiomers किसे बोलते हैं दोस्तों, जो अपनी मिरर इमेज के ऊपर सुपर इंपोज नहीं होते। Molecule that have at least one achiral carbon, चल झूठे, मीजो आइसोमर नहीं हो सकते, सुपर इंपोज हो जाए वो इनएंशियोमर नहीं हो सकते। इनएंशियोमर कौन से होंगे, जो अपनी मिरर इमेज अणु के दर्पण प्रतिबिंब एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते। देखिए दोस्तों नंबरिंग कहां से करेंगे, डबल बॉन्ड से करेंगे, डबल बॉन्ड को कम नंबर, ये इथाइल है, ये मिथाइल है और ये कालिया है, तो अल्फाबेटिक में कौन आएगा, one chloro three ethyl four methyl cyclohexane नहीं हो सकती, वन हेक्सीन होगी दोस्तों, बाकी सब में हेक्सेन दे रखी है, हेक्सीन आंसर आएगा, four methyl cyclohex one ene. Yes no जी हाँ। ये देखो दोस्तों इन दोनों की शक्ल देखो क्या नजर आ रहा है, फ्रंट वाले कार्बन पर देखो दोनों के दोनों तीनों के तीनों हाइड्रोजन है, पलक झपकते ही आपने क्या कर दिया दोस्तों, देखो सी एस थ्री ले आए। कन्फर्मर में तो आपको पता है स्ट्रक्चर चेंज नहीं होनी चाहिए, ओनली डाईहाइड्रल एंगल चेंज होता है, रोटेट करने से रोटोमर्स बनते हैं, इसका मतलब इसने तो स्ट्रक्चर चेंज कर दी। बैक साइड वाले कार्बन पर देखो तीन सी एस थ्री लगे हुए थे, बैक साइड वाले कार्बन पर दो ही लगा दिए, इसका मतलब आपने स्ट्रक्चर चेंज कर दी, तो ये किसमें चले गए भला, स्ट्रक्चरल आइसोमर में चले गए, ये कन्फर्मर नहीं बचे अब। Which of the following pair is isomers can not be separated by fraction distillation? Fraction distillation से किसको सेपरेट नहीं कर सकते, जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज सेम होती हैं, यानी कि डी और एल, जो इनएंशियोमर होते हैं उनको अलग नहीं कर पाएंगे। मेलेइक एसिड जो मेले में गया मिल जाए उसे क्या कहते हैं दोस्तों, मेलेइक एसिड कहा जाता है, और जो बिछड़ जाए उसको क्या कहते हैं, फ्यूमेरिक एसिड। ये है मेलेइक एसिड, और फ्यूमेरिक एसिड इसकी क्या होती है दोस्तों, ट्रांसपोजिशन होती है, तो ये ट्रांस है। सिस और ट्रांस की फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होते हैं दोस्तों, अलग अलग होते हैं, इसका मतलब उसको फ्रैक्शन डिस्टिलेशन से सेपरेट कर सकते हैं। टार्ट्रिक एसिड जिसकी टाट फूटी हो, मीजो टार्ट्रिक एसिड दे रखा है, प्लस माइनस टार्ट्रिक एसिड दे रखा है, तो अपन क्या लिख देंगे, ओ एच एच और सी डब्ल्यू एच, ठीक है। यहाँ पे ओ एच, ये डी टार्ट्रिक एसिड दे दिया आपको, और यहाँ मीजो टार्ट्रिक एसिड बनाओगे तो अपने को क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये दोनों आपस में रिश्ते में क्या मिले, डायस्टीरियोमर। सिस और ट्रांस भी आपस में क्या होते हैं बताओ, डायस्टीरियोमर, और ये भी क्या है, डायस्टीरियोमर। डायस्टीरियोमर के फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं, और जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है अपन उनको फ्रैक्शन डिस्टिलेशन से सेपरेट कर सकते हैं दोस्तों। इसका मतलब इसको कर सकते हैं, इसको कर सकते हो। इन दोनों की फिजिकल प्रॉपर्टीज देखो चेंज हो गई, क्योंकि बी पी एम पी आपको पता है डायरेक्टली प्रोपोर्शन है किसके भला, ब्रांच के, इसकी ब्रांच निकली, इसकी ब्रांच नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, बी पी में डिफरेंट हुआ, डिफरेंट हुआ तो इसका मतलब क्या हो गया, अलग अलग कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो। जिसकी टाट फूटी हो उसे कहते हैं टार्टरिक एसिड। टार्टरिक एसिड में डी और एल बन गया दोस्तों, यहाँ पे OH कायरल हो गया, डी और एल, इसका मतलब ये तो एक ही मॉलिक्यूल है, इसी का मिरर इमेज बनेगा, इसका मतलब इसको सेपरेट नहीं कर पाएंगे। यही आपका आंसर आ गया, कौन सा वाला, फोर्थ आंसर, इसको सेपरेट नहीं कर पाएंगे। उसने कहा कि किसको सेपरेट नहीं कर सकते, किसको नहीं कर सकते, फोर्थ को, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो करेक्ट स्टेट मिला दो दोस्तों, ये क्लोरल दे रखा है आपको two one two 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 trichloro ethanol, ओहो एथेनॉल था ये तो, देखो one two three two oxo ethanoic दे दिया, ओहो प्रोपेनोइक था ये तो। कार्बन सिंगल ही है, टीयर गैस दे दी दोस्तों, सी इस कार्बन पे क्या लगा दिए, नन्ही सी जान पे तीन तीन सी एल लगा दिया और एक एन ओ टू लगा दिया, तो ट्राई क्लोरो नाइट्रोमीथेन इसका आंसर हो गया, इसका मतलब यही है। एलानिन आपको पता है दोस्तों क्या होता है, C S three C H C double O H और यहाँ पे एन एस टू, देखो एथेनोइक लिख दिया, प्रोपेनोइक आना चाहिए था, इसका मतलब कौन सा आंसर, तीसरा। देखो दोस्तों शकल इन दोनों की क्या है ये रिश्ते में आपस में, सी एस थ्री वैसे का वैसा है, है क्या, नहीं है। ओ एच वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। इथाइल वैसे का वैसा है क्या, नहीं है। इसका मतलब H ये ऐसे हुआ है और इधर ये ऐसे था, इसका मतलब आपने क्या किया होगा, इवन नंबर में स्विच किया होगा, या फिर इसको वन एटी पे रोटेट कर दो। इसको वन एटी पे रोटेट किया तो सी एस थ्री एच और यहाँ पे इथाइल आ गया और यहाँ पे ओ एच आ गया, देखो शकल हूबहू, इसका मतलब आइडेंटिकल हो गया, समरूप वैसे का वैसा। या फिर आप ऐसे देख सकते हो दो बार स्विच कर दिया, इन दोनों में कर दो, इन दोनों में कर दो, आइडेंटिकल बन गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे दिया दोस्तों, देखो इसकी शकल से पहले ऑक्सीजन के साथ में ये एलिफेटिक रिंग अटैच थी, अब O के साथ में कौन अटैच होगी बताओ, बेंजीन रिंग एरोमेटिक, इसका मतलब अटैच होने की नेचर डिफरेंट होगी, इन दोनों का रिश्ता आपस में क्या हो गया बताओ, मेटामर्स हो गया। फंक्शन ग्रुप सेम है, देख लो भले। The number of isomer possible of di substituted benzene, अब बेंजीन के ऊपर कोई डाई सब्स्टिट्यूटेड लगा दो, यहाँ पे आपने X लगा दिया और इधर भी क्या लगा दिया, X लगा दिया, ठीक है। तो ये मैंने लगाया है ऑर्थो मेटा पैरा पे हो सकता है, एक पे दोनों आएंगे नहीं, इसका मतलब कितने आइसोमर बन जाएंगे बताओ। यहाँ पे कोई भी सब्स्टिट्यूटेंट लगा दो, ऑर्थो पे, मेटा पे और पैरा पे, कितने आइसोमर बन गए दोस्तों, तीन बन गए, तो आपका कितना आंसर आ गया, तीन आ गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़े तो क्या दे दिया दोस्तों, अब इसका पूछ रहा है कि किसका डी है और किसका एल है। देखो इसको राइट फिशर फॉर्मूले पे अप्लाई होता है तो वन टू थ्री, देखो ये कौन बना बैठा है भला, अक्षय कुमार। इसको सीधा कर दो, सीधा करोगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, पेपर को उल्टा करके देख लो, OH किस साइड में चला गया, पहले ये राइट में दिख रहा है अब लेफ्ट में जाएगा, इसका मतलब इसका क्या हो गया, एल। अब ये देखो वन टू थ्री फोर, इसको भी सीधा बनाओ, सीधा बनाओगे तो ये किस साइड में आ गया बताओ, इस साइड में आ गया, ये इस साइड में है तो इस साइड में आ जाएगा, इसका मतलब डी कॉन्फ़िगरेशन हो गया। ये देखो ये सीधा ही है लेकिन इसमें सी डब्ल्यू एच C H two O H कहीं और बैठा है तो इसका मतलब स्विच करना पड़ेगा, C H two O H यहाँ आएगा, O H यहाँ गया, एक बार स्विच हुआ तो इसका मतलब O H इधर गए, H इधर गए, कितनी बार स्विच हो गया, दो बार, दो बार हो गया तो आइडेंटिकल O H किस साइड में गया दोस्तों, लेफ्ट हैंड साइड में, तो L। देखो L D L किसमें है, L D L, L D L, इसका मतलब कौन सा आंसर मिल गया, सेकेंड, ये मिला दोस्तों। ये था दोस्तों अपने पेपर सॉल्यूशन। बाकी मस्त रहें, स्वस्थ रहें, मस्ती के साथ झूमते हुए बायोकेम दें। All the best, good luck, जय C L C.